What is up everybody आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे प्रिंट फंक्शन के कुछ मेथड्स के बारे में। तो आइए देखते हैं प्रिंट फंक्शंस के कुछ मेथड्स और उनको समझते हैं कि वो क्यों यूज़ होते हैं। सो बिना किसी टाइम को वेस्ट किए लेट्स गेट स्टार्टेड मैं क्या करूँगा सबसे पहले, मैं जाऊँगा अपने पाइथन ट्यूट्स वाले फोल्डर में और अपना वी एस कोड खोल लेता हूँ। तो मैं पाइथन ट्यूट्स वाला फोल्डर खुल जाएगा और इसको मैं इधर एक नई फाइल बनाऊँगा ट्यूट फाइव डॉट पी वाई और ये जो एक्स्ट्रा टी है वो मैं निकाल देता हूँ। एंड इसके बाद मैं थोड़ा जूम इन करता हूँ इसको और अब मैं आपको बताऊँगा कि प्रिंट स्टेटमेंट में वो कौन कौन से मेथड्स हैं जो आपको यूज़ करनी चाहिए। तो अगर मैं इधर लिखूँ प्रिंट और मैं लिखूँ hi my name is devil and save करके रन करूँ तो ये एज इट इज़ रन हो रहा है, ठीक है। क्या होता है ना, हमें कभी-कभी कोई चीज़ को एंड में जोड़ना होता है। सो अगर मैं कोई पैराग्राफ लूँ बहुत बड़ा सा और उसके अंदर मुझे कोई एंड में चीज़ जोड़नी है तो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं इस तरीके से लिख सकता हूँ end is equal to and कुछ इस तरीके से दे रहा हूँ and I am also a programmer, ठीक है। जैसे सेव करके रन करूँगा मैं इसको तो ये देखो ये आ रहा है एंड में जोड़ा हुआ आ रहा है, ठीक है। अब इसको करने के बहुत सारे तरीके हैं। अगर मैं कुछ इस तरीके से लिख सकता था, मैं कुछ इस तरीके से भी लिख सकता था कि हाय एंड मैं इसको कॉपी करता हूँ सिंपली और आपको दिखाता हूँ कि फ़र्क क्या है। तो मैं इसको सिंपली इधर पेस्ट कर रहा हूँ और इधर मैं कॉमा, इसको कॉमा बोलते हैं, कॉमा डालने के बाद एंड इनफैक्ट मैं अपना स्क्रीन कास्ट मोड ऐड कर देता हूँ ताकि जो जो भी बटन्स मैं यूज़ कर रहा हूँ वो आपको दिखे। तो ये देखो मैं जैसे ही कंट्रोल we करके सेव करूँगा प्रोग्राम को और मैंने इधर कोड्स नहीं दिए तो मैं शिफ्ट दबा के ये कोड्स लगा दूँगा। सेव करता हूँ इसको तो ये देखो सिंटैक्स एरर आ रहा है, क्यों पता नहीं, सेव नहीं किया होगी। मैं फिर से रन करता हूँ तो ये देखो एज इट इज़ आ रहा है, मेरा पहले जो आ रहा था वही आ रहा है। सो आप इन दोनों मेथड्स का भी यूज़ कर सकते हो, आप इस एंड का भी यूज़ कर सकते हो, एंड इज़ इक्वल टू का भी, और कुछ इस तरीके से कॉमा लगा के भी एक स्ट्रिंग को ऐड कर सकते हो, ठीक है। अब एक और चीज़ होती है हमारे पास सेपरेटर। अब सेपरेटर क्या होता है, मान लो कि मैं एक और प्रिंट स्टेटमेंट लिखता हूँ और इसके अंदर मैं लिखता हूँ कि मान लो मैं लिखता हूँ A space B space C space D, ठीक है। कुछ इस तरीके से लिखता हूँ और मैं लिखता हूँ S E P, S C P is equal to और मैं एक स्ट्रिंग देता हूँ एंड डबल कोट्स के अंदर मैं कुछ ये एक कैरेक्टर देता हूँ। जैसे रन करूँगा ये मुझे एरर देगा बिकॉज़ मैं कॉमा लगाना भूल गया हूँ इधर। मैं जैसे ही कॉमा लगाऊँगा और रन करूँगा इसको तो ये देखो ये बिल्कुल इस तरीके से आ रहा है। बट क्या हो कि मेरे पास मल्टीपल चॉइसेस हो, जस्ट लाइक कि मेरे पास ये सारे इस तरीके से हो कुछ, एंड सेव करूँ मैं इसको तो ये देखो ये भी कुछ इस तरीके से आ रहा है। तो इसका काम क्या है तो मैं आपको दिखाता हूँ। मैं इसको जैसे ही कॉपी करूँगा और मैं इधर पेस्ट करता हूँ दूसरी बार और फिर कॉमा लगाता हूँ, अब आपको पता चलेगा इसका काम क्या है। तो ये देखो ये इन दोनों के बीच में जो आ रहा है, ये ये जो कैरेक्टर है वो आ रहा है। तो बेसिकली ये सेपरेटर करता क्या है, जो भी आप कॉमा लगाने के बाद लिखते हो इन दोनों के बीच में, इन दोनों के बीच में मैं हाईलाइट कर देता हूँ, उन दोनों के बीच में ये जो भी आपका कैरेक्टर होता है, अगर मेरे कैरेक्टर ये हो एंड सेव करके रन करूँ मैं इसको, तो ये देखो ये कैरेक्टर बीच में डाल देगा। तो सेपरेटर का मतलब यही होता है कि जो दो स्ट्रिंग्स आप प्रिंट करवा रहे हो उन दोनों के बीच में कोई भी आपको कैरेक्टर्स ऐड करने हो उनके लिए आप सेपरेटर का यूज़ करते हो। अब कुछ इस तरीके से हमारे मेथड्स होते हैं। अगर आपको और मेथड्स चाहिए तो आप जाइए गूगल क्रोम पे और इसको खोल के इधर लिख दीजिए Python print function methods, ठीक है, मेथड लिख के, और बहुत सारी वेबसाइट्स है आप खोल सकते हो अलग अलग। मैं अभी तीन वेबसाइट खोल रहा हूँ और ये देख सकते हो इधर बहुत सारे मेथड्स है। देखो इधर सेपरेटर के बारे में दिया हुआ है, एंड के बारे में दिया हुआ है, इधर फाइल और फ्लैश भी है। बट अभी मैंने फ़ाइल सिस्टम नहीं समझाया आपको पाइथन के अंदर कि फ़ाइल आयो क्या होता है, तो अभी मैं उसके बारे में नहीं बताऊंगा आपको, बट आपको ये चे-, आप चेकआउट कर सकते हो इसको, ठीक है। एंड बहुत सारी चीज़ें आप इधर ट्राई कर सकते हो, इधर खुद try yourself and run करके क्लिक करके देख सकते हो कि ये किस तरीके से रन होता है कोड। देन दूसरी भी वेबसाइट है एंड बहुत सारी वेबसाइट्स है यार, सोर्सेज बहुत सारे आपके लिए। अब हम बात करेंगे variables की कि variables होते क्या हैं। सो, अगर मैं आपको एक एग्जांपल दूं तो मान लो कि आपने एक फ़ोल्डर बनाया डेस्कटॉप पे, ठीक है, आपने एक डेस्कटॉप पे फोल्डर बनाया एक्सेल करके। अब उसके अंदर आप सारी की सारी एक्सेल फाइल्स डालोगे, ठीक है। देन आपने एक और फोल्डर बनाया पीपीटी करके, उसके अंदर आप अपनी सारी प्रेजेंटेशन फाइल्स डालोगे, ठीक है। देन आपने एक और फोल्डर बनाया वर्ड करके, उसके अंदर आप अपने सारे माइक्रोसॉफ्ट डॉक्यूमेंट्स एंड माइक्रोसॉफ्ट का रेज्यूम है और तरह तरह की चीज़ें डाल सकते हो जितनी भी आपको चाहिए वो। सो variables का सिंपली मीनिंग वही होता है कि आपको जिस, जिस भी प्रकार की चीज़ रखनी है उसके लिए आप वेरिएबल असाइन करते हो। ये एकदम फोल्डर्स की तरह ही होता है, जिस तरीके से फोल्डर्स को बनाते हो चीज़ों को स्टोर करने के लिए, इसी तरह से पाइथन के अंदर ये वैल्यूज़ को स्टोर करने के लिए होता है। एग्जाम्पल के तौर पे मैं एक वेरिएबल बनाऊँ नेम, ठीक है, एंड एंटर, इसके अंदर मैं अपना नाम लिखूँ, मैं इधर लिखूँ देवांशु प्रिंट करूँ इसको, प्रिंट एंड मैं इस नेम को प्रिंट करूँ, सेव करूँगा जैसे ही, तो ये देखो ये इधर देवांशु आ रहा है। मैं इन सबको कमेंट आउट कर दूंगा ताकि आप देख पाओ कि क्या आ रहा है। तो ये देखो देवांशु आ रहा है और मैं एक बार कंसोल को क्लियर कर देता हूँ ताकि ये सेट रहे। तो ये देखो इधर देवांशु आ रहा है। सो कुछ इस तरीके से अपनी वैल्यूज़ को आप एक्सेस कर सकते हो। और ये जो वैल्यू होती है ये एज ए स्ट्रिंग गई है। मैं इधर एक कमेंट मार के लिख देता हूँ कि एज ए स्ट्रिंग, स्ट्रिंग हमारा एक डेटा टाइप होता है पाइथन के अंदर। वो मैं आपको आगे जाके बताऊंगा कि वो क्या होता है और कौन-कौन से और डेटा टाइप्स होते हैं। जनरली हमारे पास strings, integer, floating point numbers, booleans और नन, वो भी एक डेटा टाइप है। बहुत सारे डेटा टाइप्स है, वो मैं आपको आने वाले videos में बताऊंगा। और अभी आप इतना समझ लीजिए कि ये जो आप डबल कोट्स में, सिंगल कोट्स में और इवन ट्रिपल कोट्स में भी जो जो चीज़ें लिखते हैं वो सब स्ट्रिंग कहलाती है। सो ये हमारा एक स्ट्रिंग टाइप का वेरिएबल हो चुका है तैयार। अब इसको आप कहीं पर भी रेफ़र कर सकते हो, ठीक है। इसको आप कुछ इस तरीके से लिख सकते हो कि मैं इधर डबल कोट्स दे देता हूँ, हाई, then comma दे के इधर ये वेरिएबल रेफ़र कर सकते हो, नेम, then लिख सकते हो is and hi my, मैं कुछ अच्छे से लिख देता हूँ my name is and इधर नेम दे देता हूँ। जैसे सेव करूँगा, रन करूँगा मैं इसको, रन के बटन पे क्लिक करके, तो ये देखो ये आ रहा है hi my name is Devanshu. So कुछ इस तरीके से आप अपनी वैल्यूज़ को यूज़ कर सकते हो। अब ये तो एक नाम था, ठीक है, ये एक नाम था। एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं कोई विकीपीडिया का आर्टिकल उठा के लाऊं, मैं अगर पाइथन डॉक्स में से कुछ उठा के लाऊं और आपको पता चलेगा कि क्या चीज़ है ये। तो मैं कुछ मसाला ढूंढ रहा हूँ अपने लिए एंड नीचे जाता हूँ एंड ये मैं उठा लेता हूँ एग्जांपल के तौर पे, या फिर ये उठा लेते हैं, इसको उठा लेता हूँ एंड मैं इसके अंदर डाल देता हूँ, ठीक है, इसके अंदर डाल देता हूँ और सेव करता हूँ मैं। जैसे इसको रन के बटन पे क्लिक करूँगा तो ये देखो ये सारा का सारा मसाला आ चुका है। सो आप इस तरीके से भी यूज़ कर सकते हैं, अपनी ईज़ के लिए इसको यूज़ कर सकते हैं। मान लो कि आपके पास तीन या चार आर्टिकल्स है और आपको पाँच छः, पाँच से छः जगह यूज़ करना है उसको, और उसको चेंज भी करना है हर बार, तो आ, क्या आप हर बार कॉपी पेस्ट करोगे पाँच छः बार? नहीं, आप वेरिएबल बनाओगे और उस वेरिएबल में चेंजेस करोगे और उस वेरिएबल को पाँच से छः जगह पे रेफ़र करोगे। सो ये मेरा कहने का मतलब था। I hope कि आपको मेरा कहने का मतलब पता चला होगा। एंड uh, मैंने इधर वर्ड रैप ऑन करके रखा है, आप भी वर्ड रैप का टॉगल कर सकते हो ताकि ये जो स्क्रॉल बार है वो ना आए आपका। एंड uh, कई लोग पूछते रहते हैं कि यार ये सब चीज़ें कैसे करते हो, और नीचे मेरा स्क्रीन कास्ट चल चालू है ताकि आप मेरे बटन्स देख सको मैं कौन-कौन से यूज़ कर रहा हूँ।
एंड आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही गाइस। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। एंड videos धीरे धीरे इम्प्रूव हो रहे हैं तो लाइक और शेयर भी और साथ ही साथ सब्सक्राइब भी इम्प्रूव होने चाहिए आई गेस. एंड वो तो खैर सब्जेक्टिव टॉपिक है, बट पाइथन का वीडियो कैसा लगा वो मुझे कमेंट्स में बताना। And thanks for watching this video. I will see you in the next one.